New era of Android app development और अब हम बनेंगे एंड्रॉयड के चैंपियन।
तो अब क्या करते हैं हम यहाँ पे कि जो हमारा होम फ्रेगमेंट है, जो यहाँ पे ये आइटम हमारे पास यहाँ पे पॉपुलर आइटम शो हो रहा है, इसको हम यहाँ पे शो करवाएंगे। और वो शो ऐसे कराएंगे हम कि कुछ रैंडम वैल्यू ले लेंगे हम यहाँ पे। बेसिकली पॉपुलर आइटम है तो वैसे तो हमें इसको करने के लिए बहुत कुछ करना पड़ेगा कि यूज़र का परचेसिंग पावर देखनी पड़ेगी हमें कि कौन सा यूज़र कितने आइटम को कितने बार परचेस कर रहा है। उस हिसाब से ये चीज़ होती है कि जैसे मान लो कोई आइटम दस बार बिक गया तो वो हमारे पॉपुलर आइटम में ऑटोमेटिक ऐड हो जाएगा, ऐसे कुछ होता है यहाँ पे। लेकिन हम फिलहाल के लिए यहाँ पे क्या करेंगे, जो हमारा मेन्यू आइटम है उसी में से कुछ वैल्यू को लेंगे, मतलब कुछ आइटम्स को लेंगे और यहाँ पे हम उसको पॉपुलर में शो करवा देंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, चलते हैं अपने होम फ्रेगमेंट के बैकएंड पे और यहाँ पे हम उसके लिए हम कोड करेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास कुछ चीज़ें हैं, इनको हम यहाँ से रिमूव करके और यहाँ से कोड करना स्टार्ट कर देते हैं। पहले मैं इसको कर लेता हूँ फॉर्मेट, ऑल टेल से मैंने इसको फॉर्मेट कर लिया। तो यहाँ पे भी हमारे पास तीन चीज़ काम में आएगी, एक तो हमारे पास डेटाबेस का रेफरेंस होना चाहिए और एक हमारे पास अपने मेन्यू का आइटम होना चाहिए। तो यहाँ पे हम तीन वेरिएबल बना लेंगे या फिर दो, एक बना हुआ है, दो वेरिएबल बना लेंगे हम। प्राइवेट लेट इनिट वेर, एक हमारा होगा डेटाबेस के लिए और एक हमारे पास होगा प्राइवेट लेट इनिट वेर, और यहाँ पे होगा हमारा सेकंड मेन्यू आइटम के लिए, और ये हमारा होगा म्यूटेबल लिस्ट वाला, म्यूटेबल लिस्ट, और यहाँ पे हम डाल देंगे अपने मेन्यू आइटम को, ठीक है। और अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये जो हमारे यहाँ पे कोड खत्म हो रहा है, यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपने रिट्रीव करेंगे अपने पॉपुलर मेन्यू आइटम को। तो मैं एक फंक्शन बना रहा हूँ यहाँ पे, और यहाँ पे मैं लिख दूंगा retrieve menu, retrieve and display popular items. तो ये एक फंक्शन बनाऊंगा मैं इसका, और इस फंक्शन को मैं क्रिएट कर लेता हूँ। और अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे रेफरेंस ले लेंगे अपने डेटाबेस का। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, एक कमेंट करता हूँ, get reference to the database, और यहाँ पे हम लिख देंगे database equal to firebase database dot get instance. अब यहाँ पे हम एक बनाएंगे वेरिएबल वेल फूड रेफरेंस के नाम से, और इसको एक्सटेंड करेंगे एज अ डेटाबेस, और ये हम इसके अंदर ही कर दिए, ये हमें यहाँ नहीं करना था, और इसको हम हटाते हैं, और ये हमें यहाँ पे करना था डेटाबेस रेफरेंस, और इक्वल टू करेंगे हम इसको database dot reference dot child, और यहाँ पे हम ले लेंगे अपने मेन्यू को, क्योंकि ये हमारे पास कहाँ से आएगा, अपने मेन्यू से आएगा, ठीक है। ये तो हमने कर लिया। अब इसके बाद क्या करेंगे, हम इसको स्टोर करवा लेंगे कहीं पे, जैसे हमने वहाँ पे करवाया था। तो menu equal to menu items equal to mutable list of, और यहाँ पे हम कुछ भी पास नहीं करेंगे, और जो यहाँ पे हमने वेरिएबल बनाया था मेन्यू आइटम, तो इसको हम आइटम्स कर लेते हैं, वरना फिर, फिर से हमारे पास सेम एरर आती। अब इसके बाद क्या करेंगे, अपने रिट्राइव करेंगे अपने आइटम को डेटाबेस से, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ retrieve menu items from the database. अब यहाँ पे क्या करेंगे, food reference dot add single value listener, और यहाँ पे करेंगे ऑब्जेक्ट, और एक्सटेंड करेंगे इसको हम वैल्यू लिसनर, और इसके जो मेंबर्स हैं हम उसको यहाँ पे हम क्रिएट कर लेंगे, ठीक है। तो इम्प्लीमेंट करते हैं इनके मेंबर को। दोनों मेंबर हमारे पास आ चुके हैं। अब यहाँ से हम स्नैपशॉट से इसका डेटा ले लेंगे। तो सेम लूप हमें वहाँ पे जो लगाया था सेम लूप हमें यहाँ भी लगाना है। तो for food snapshot dot in data snapshot, sorry snapshot dot children, ठीक है। अब यहाँ पे भी एक हम लगाएंगे करली ब्रेसेस और यहाँ पे हम करेंगे val menu item equal to food snapshot dot get value और यहाँ पे हम डाल देंगे मेन्यू आइटम्स, सॉरी आइटम डालना था हमें सिर्फ यहाँ पे, मेन्यू आइटम और colon colon class dot Java और यहाँ पे डाल देंगे हम मेन्यू आइटम डॉट लेट और इसके अंदर हम पास कर देंगे add, sorry menu, menu items dot add और इसके हम अंदर हम पास कर देंगे इट, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास डेटा आ जाएगा। अब क्या करेंगे, इसको हम डिस्प्ले करवा देंगे। तो यहाँ पे मैं कमेंट कर लेता हूँ डिस्प्ले रैंडम पॉपुलर आइटम्स। तो एक और फंक्शन बनाएंगे हम यहाँ पे, जिससे क्या करेंगे हम अपने रैंडम पॉपुलर आइटम को लेके आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बना लेता हूँ रैंडम पॉपुलर आइटम्स और यहाँ पे हम बना लेंगे इसको फंक्शन और यहाँ पे मैंने इसको कर लिया क्रिएट। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, क्रिएट करेंगे एक सफल लिस्ट को, ठीक है। सफल लिस्ट का मतलब क्या होता है कि कोई लिस्ट है तो उसमें आगे पीछे जो आइटम है वो ऑटोमेटिक सफल हो जाएंगे। मतलब आ, पहले नंबर का आइटम तीसरे नंबर पे आ जाएगा, चौथे नंबर का आइटम पहले नंबर पे आ जाएगा और तीसरे नंबर का आइटम सातवें नंबर पे चल जाएगा। ऐसे करके जितने भी आइटम होंगे आपस में सफल हो जाते हैं। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा create a shuffle list of menu items. तो सबसे पहले एक बनाएंगे वेरिएबल जिसमें हम स्टोर करेंगे इंडेक्स को, इक्वल टू कर देंगे हम इसको menu items dot index index और dot to list dot shuffled. यहाँ पे आपको एक सफल्ड नाम का एक फंक्शन मिल जाएगा। इससे ये आइटम जितने भी होंगे इसमें आपस में सफल हो जाएंगे। एक और वेरिएबल बनाएंगे वेल नम आइटम, यानी कि नंबर ऑफ आइटम के कितने हम नंबर यहाँ पे शो करवाना चाहते हैं। तो टू ओके इक्वल टू करते हैं इसको हम। यहाँ पे चाहेंगे हम यार मिनिमम छः आइटम यहाँ पे हम शो करवाए, तो मैंने यहाँ पे छः लिख दिया, ठीक है। और एक और वेरिएबल बनाएंगे जिसमें हम क्या करेंगे, जितने भी हमारे जो आइटम्स है उनका सबसेट हम बना लेंगे उसको, ठीक है। तो वेल सबसेट मेन्यू आइटम और इक्वल टू कर देंगे इसको हम इंडेक्स डॉट टेक और यहाँ पे हम कर देंगे इसको नम, जितने हमारे ये वैल्यू था नम आइटम टू शो, और इसको मैप कर देंगे डॉट मैप मेन्यू आइटम और यहाँ पे हम डाल देंगे इट, ठीक है। तो इससे क्या हो जाएगा, हमारे पास एक, आ, एक सफल वैल्यू क्रिएट हो जाएगी, ठीक है, और सफल लिस्ट हमारे पास क्रिएट हो जाएगा। अब लास्ट हमें क्या करना है, इस सफल लिस्ट को हमें शो करवाना है अपने रिसाइकलर व्यू में। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सेट पॉपुलर आइटम्स एडेप्टर और इसके अंदर हम डाल देंगे सबसेट ऑफ आइटम्स, ठीक है। और इसको कर लेते हैं हम यहाँ से क्रिएट, और यहाँ पे मैंने क्रिएट फंक्शन कर लिया। और इसके अंदर हमें क्या करवाना है, अब जो हमारा यहाँ पे ये जो वेरिएबल है इसको हमें करना है कट, और कट करके हमें इसको करना है यहाँ पे पेस्ट, और यहाँ पे हमें इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, और यहाँ पे अब जो पॉपुलर एडेप्टर था इसकी हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अब हमें चाहिए मेन्यू एडेप्टर, ठीक है। अब क्योंकि हम मेन्यू एडेप्टर से, एडेप्टर, एडेप्टर से ही हम यहाँ पे चीज़ों को ला रहे हैं, ठीक है। अब एक हमारा रिक्वायर कॉन्टेक्स्ट आ गया और एक हमारे पास आ जाएगा अपने सबसेट, और यहाँ पे मैं सबसेट लिस्ट आइटम और यहाँ पे रिक्वायर कॉन्टेक्स्ट, और यहाँ पे हम इसको राइट क्लिक करके इसको कर देंगे चेंज पैरामीटर। और अब जो फालतू के डेटा है उनको हम यहाँ से रिमूव कर लेते हैं। तो एक चीज़ ये हमारे पास कुछ काम की नहीं है तो मैंने इसको रिमूव कर लिया। एक इसको भी काम का नहीं है तो इसको भी हमने रिमूव कर लिया, और ये भी हमारे पास कुछ काम का नहीं है, मैंने इसको भी रिमूव कर लिया। तो यहाँ तक हमारा सारा काम हो चुका है। तो अब एक बार इसको रन करते हैं और चेक करते हैं कि कोई एरर ना आए हमारे पास, और जो लिस्ट है वो भी हमारे पास यहाँ पे शो हो जाए। और यहाँ पे हमारे पास एरर आ रहा है, इसको हम देख लेते हैं। और यहाँ पे हमारे पास इस चीज़ में एरर आ रही है तो इनको हम सही करते हैं एक बार। तो जो हमने यहाँ पे जो हमने यहाँ पे राइट क्लिक करके यहाँ पे किया था, इसकी वजह से एरर आया है। तो हम मेन्यू एडेप्टर पे गए और ये जो एंड्रॉयड व्यू मेन्यू आइटम है इसको हम रिमूव करेंगे, तो यहाँ से इतना तो सही हो जाएगा। और इसको हम इंपोर्ट कर लेते हैं, और बेसिकली इसको इंपोर्ट नहीं करना था, इसको हमें इंपोर्ट करना था, और जो यहाँ पे एक्स्ट्रा इंपोर्ट हुआ है उस कुछ नहीं हुआ है, तो यहाँ तक तो सही है। अब हमारे पास एरर आएगा फिर से अपने होम फ्रेगमेंट में, तो इसको हम यहाँ से सही करेंगे। और यहाँ पे हमारे पास एरर किस चीज़ का आ रहा है, रिक्वायर्ड हमारे पास लिस्ट टाइप का, और फाउंड हमें किस टाइप का हो रहा है, एंड्रॉयड व्यू मेन्यू आइटम, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे जाते हैं और ये जो है हमारे पास इंपोर्ट हमारे पास गलत हो गया होगा, तो इसका इंपोर्ट देख लेते हैं। हमारे पास ये वाला इंपोर्ट है, ये हमें इंपोर्ट नहीं चाहिए, इसमें हमें यहाँ पे मॉडल क्लास वाला चाहिए, तो मैं इसको करता हूँ यहाँ से रिमूव। अब यहाँ पे आएगा और मैं एंटर करता हूँ इसको, और यहाँ से मैं क्या करूँगा, ये नीचे वाला इंपोर्ट करूँगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे मेरा टाइप मिसमैच का एरर जा चुका है। अब इसको करते हैं हम यहाँ से रन और देखते हैं कोई एरर ना आए हमारे पास। तो हमारे पास एप्लीकेशन चल चुका है और यहाँ पे हमारे पास जितने लिस्ट थे वो हमारे पास आ चुके हैं। यहाँ पे हमारे पास दो, चार और छः चीज़ें शो हो रही है, और जबकि हमारे पास मेन्यू में कितना है वो देख लेते हैं। तो मेन्यू में हमारे पास है दो, चार और छः ही है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, ऐड करता हूँ अपने मेन्यू में और आइटम, ठीक है। तो अपने जाते हैं एडमिन पे, ऐड करते हैं यहाँ से, और मैं ऐड करता हूँ वन आइटम, और कुछ भी मैं डाल लेता हूँ, कुछ भी, लिटरली मैं कुछ भी डालने वाला हूँ, और ऐड करूँगा तो यहाँ से आएगा एरर, और यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लेते हैं फिर से एक इमेज को और ऐड आइटम करते हैं, ठीक है। सात आइटम हो गए हमारे पास, एक और आइटम ऐड कर लेते हैं, आइटम नंबर एट, और यहाँ पे कुछ भी डाल देते हैं, यहाँ पे भी कुछ भी डाल देते हैं, और यहाँ पे भी हम कुछ भी डाल देते हैं इसमें, और यहाँ पे भी हम कुछ भी डाल देते हैं, और इसको करते हैं ऐड। अब बेसिकली हमारे पास एट आइटम हो चुके हैं, तो यहाँ पे देख लेते हैं दो चार छः सात, सॉरी दो चार छः और सात, एक आइटम हमारे पास अब जाके ऐड हुआ है, ठीक है। तो अब चेक करेंगे तो नौ आइटम हो जाए, आठ आइटम हो जाएंगे, दो चार छः दो आठ, ठीक है। एट नंबर वाला भी हमारे पास आ गया। अब चलते हैं अपने एप्लीकेशन में और चेक करते हैं यहाँ पे कितने आइटम है। यहाँ पे अभी छः है। अब जैसे मैं वापस यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मेरे पास एट आइटम्स हो जाएंगे। तो मैंने ये क्लिक किया, दो, चार, छः और ये आठ आइटम हमारे पास शो हो गए। लेकिन हमारे पास मेन्यू में छः ही आइटम्स होंगे। मैं एक बार वापस इसको बंद करता हूँ और इस एप्लीकेशन को हम वापस रन करेंगे, फिर चेक करेंगे हम कि कितने हैं। तो यहाँ पे दो, चार और ये छः। अब देखो हमारे पास एट वाला आ गया। बार बार हम यहाँ पे हमारे पास अलग अलग वैल्यू आती रहेगी। जैसे मैंने वापस गया और वापस आया तो अब एट हमारे पास ऊपर आ गया और जैसे बार बार ये चीज़ें चेंज हो रही है, ठीक है। जैसे अब देखो आइटम वन लास्ट में हमारे पास, अब मैं वापस किसी और पे जाता हूँ और वापस आऊँगा तो ये वापस लोड होगा और ये देखो नीचे हमारे पास एट नंबर का आ गया जबकि ऊपर पे था, ठीक है। और आइटम वाला हमारे पास यहाँ पे आ गया, ओके। तो ये काम हमने कर लिया। यहाँ पे पॉपुलर आइटम भी हमारे पास बेसिकली यहाँ पे शो हो रहा है। अब क्या करेंगे हम यहाँ पे इस पे इसके क्लिक पे जो फूड के डिटेल्स आने चाहिए वो हम यहाँ पे शो करवा लेंगे, ठीक है। तो इसको करते हैं हम यहाँ से हाइड। और सॉरी यार, वो पहले से यहाँ पे हमारे पास वो चीज़ ऐड कर रखे हमने, क्योंकि हमने एडेप्टर में पहले से लगाया था। तो एट नंबर पे मैंने दबाया तो एट नंबर पे जो भी नाम था वो चीज़ें हमारे पास ऑटोमेटिक आ रही है। तो ये भी काम हमारा यहाँ पे हो चुका है। अब बेसिकली मतलब हमारा होम स्क्रीन का पूरा काम हो चुका है। अब हमें क्या करना है, इन आइटम को ऐड करवाना है अपने कार्ट में। जैसे मैं इस बटन पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये जो आइटम है यहाँ पे, ये तो डमी डेटा है हमारा, ये हटके हमारे पास जो ओरिजिनल आइटम है जो यहाँ पे आ रहा है इनको हम क्या करवाएंगे, ऐड करवाएंगे। और जहाँ ये हमारे पास मेन्यू का आइटम है इसको भी हम ऐड करवाएंगे, किसमें, अपने कार्ट में करवाएंगे, ठीक है। तो चलते हैं इसके लिए अपने, और इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले जाएंगे अपने बॉटम सीट फ्रेगमेंट पे और यहाँ पे क्या करेंगे हम, एक बटन जो है हमारा, यहाँ से हम इसको काम करना स्टार्ट करेंगे।
That's all for today's video. Thank you for watching. If you found this video helpful, please give it a like and subscribe to Neat Roots for Android related content. If you have any question or suggestion, feel free them to share in the comment section. We will respond to your comment as soon as possible.